Narendra Modi के लिए Gujarat उनका घर है। भले ही प्रधानमंत्री बनने के बाद वो दिल्ली में रहते हों, लेकिन Surat में जिस तरीके से उनका स्वागत हुआ, उसे देखकर तो यही लगता है कि अभी भी Gujarat के दिल में बसते हैं Modi और गुजरातियों के लाल वो अब भी हैं। स्वागत में ऐसा सैलाब कि Surat की तो मानो सीरत ही बदल गई हो। पीएम Modi Gujarat के दो दिन के दौरे पर हैं। पीएम ने आज Surat में पाटीदार समाज की बनाए गए multi super speciality hospital and research centre का उद्घाटन किया। अस्पताल में संबोधन के वक्त पीएम Narendra Modi की आँखें भर आईं। ऐसा क्या हुआ उनके साथ कि उनकी आँखें भर आईं? आप खुद सुन लीजिए।
और मैं इन परिवारों के बीच में पला बड़ा हूँ जी। मैं और जगह पे जाता हूँ तो मुझे कभी-कभी फील होता है कि लोगों ने मेरे से नाता तोड़ दिया है। हर किसी की नजर में मैं प्रधानमंत्री बन गया हूँ, लेकिन एक अगर कोई अपवाद है तो मेरा Surat है। मैं जब भी मिला हूँ वही प्यार, वही अपनापन, प्रधानमंत्री वाला कोई टैग कहीं नजर नहीं आता है। ये जो परिवार भाव मैं अनुभव करता हूँ, आपको हैरानी होगी, बाहर वालों को भी शायद हैरानी होगी, ये सब धनी परिवार हैं, अरबों खरबों में खेलने वाले लोग हैं। जब से मेरा Surat आना तय हुआ तो जिन जिन परिवारों से मेरा बड़ा निकट नाता रहा है, अब तो वो अरबों खरबोपति हो गए हैं। कभी उनकी माँ के हाथ से रो-, बाजरे की रोटी खाई है, कभी खिचड़ी खाई है। मुझे फोन क्या आया, क्या रात को सर्किट हाउस में आप रुकने वाले हैं तो बाजरे की रोटी भेज दूँ क्या, खिचड़ी भेज दूँ क्या? आज सुबह भी मुझे जो नाश्ता आया, एक परिवार ने पुराने मुझे वो अपने सौराष्ट्र में जो मोटी भाकरी बनाते हैं ना, <laughs> तो उनको याद था, सुबह सुबह भेज दी।
उनको पता है प्रधानमंत्री को क्या खाना क्या नहीं खाना कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन ये परिवार भाव है जिसकी हर परिवार की मां ने, जिन्होंने कभी न कभी मेरी चिंता की है, वो उसी प्यार से मेरी चिंता में लगे हुए हैं। मैं समझता हूं जीवन का इससे बड़ा कोई सौभाग्य नहीं होता है। पद से इंसान बड़ा नहीं होता है, ये प्यार ही है जो बड़प्पन को अपने सीने से सिमट करके रख देता है। जो आप लोगों ने मेरे साथ किया है, मैं आपका आभारी हूं।
Modi ने इस मौके पर अस्पताल के लिए दान देने वालों के बारे में भी बताया और उनके साथ बिताए अपने पलों को भी याद किया।
सभी दाताश्रियों के बधाई की वर्षा हो रही है। 500 करोड़, 500 करोड़, बड़ी वाहवाही चल रही है, लेकिन मैं वाहवाही नहीं करूंगा। इन्होंने कुछ नहीं किया है। आपको झटका लगाना, ये अगर 500 करोड़ 5000 करोड़ देते हैं, कुछ नहीं है, मैं बताता हूं। इसलिए ये वो लोग हैं जो Gujarat के गांव में खेत में मिट्टी खा करके बड़े हुए हैं। ये वो लोग हैं जो कभी अपने साथियों के साथ आंवली पिपली के खेल खेलते थे, पेड़ पर चढ़ना उतरना यही जिनका जिम था, साइकिल के टायर को दौड़ाते हुए मजा लेना यही जिनकी आप बचपन था। बारह महीना मां बाप एक ही बात करते थे घर में, इस बार बारिश अच्छी हो जाए तो अच्छा होगा। बेटा पढ़ाई करेगा नहीं करेगा ये चर्चा नहीं होती थी। चर्चा यही घर में होती थी, भगवान करे इस बार बारिश अच्छी हो जाए। दूसरी प्रार्थना करते थे, हमारे पास जो एक या दो पशु हैं वो कभी भूखा न रहे।
ऐसे परिवार के ये संतान हैं, ये वो संतान है जिन्होंने अपनी आंखों से ये सब देखा है, जिन्होंने बचपन में इस जिंदगी को जिया है। बारिश कम भी हुई हो, बारिश कम भी हुई हो, परिवार को जितनी जरूरत हो उससे भी कम फसल हुई हो, उसके बावजूद भी फसल का ढेर अगर खेत में तैयार पड़ा है तो चोर खाए, मोर खाए, आया मेहमान खाए, जब बच जाए तो खेड़ू खाए। ये संस्कार जिन परिवारों के हैं, खुद के पसीने से पैदा की हुई फसल चोर भी उठा के ले जाए, गुस्सा नहीं, पशु पंखी आकर खे खा जाए तो भी संतोष, कोई अतिथि आ जाए झोली है भर दें, और फिर कुछ बचा खुचा है तो बच्चों के लिए घर ले जाए और एक साल गुजारा कर दें। ये मेरे Gujarat के खेड़ू परिवार के संस्कार हैं। ये उनके बच्चे हैं, ये उनके बच्चे हैं जिन्होंने मां बाप ने पेट काट करके भी किसी का पेट भरने में कभी कमी महसूस नहीं करने दी। उनके लिए 500 करोड़ कुछ नहीं होता। ये देने के संस्कार लेकर के आए हैं। ये जब तक देंगे नहीं रात को सो पाएंगे नहीं। और मैं इन परिवारों के बीच में पला बड़ा हूं जी।
Modi ने अपने अभिमान की भी बात की और कहा कि भले ही गर्व करें या ना करें, लेकिन इस अस्पताल के उद्घाटन से संतुष्टि जरूर मिली है।
आज एक अस्पताल का लोकार्पण हो रहा है, आधुनिक अस्पताल है। जब मैं यहां था तो कहता था कि जिसका शिलान्यास मैं करूंगा उसका उद्घाटन भी मैं करूंगा। तो लोगों को लगता था ये बड़ा अहंकारी है। ये अहंकार नहीं था, ये मेरे मन में एक कमिटमेंट है कि ये शिलान्यास करके पत्थर गाड़ करके तख्तियां लगाने की फैशन समाप्त होनी चाहिए। जो चीज शुरू करे वो चीज परिपूर्ण होनी चाहिए। अगर परिपूर्ण नहीं होने वाली है तो शुरू नहीं करना चाहिए।
यहां आप सबको जितनी खुशी होती है, मुझे उससे भी ज्यादा होती है, क्योंकि विजयादशमी का वो दिन था, भारतीय जनता पार्टी ने मुझे प्रधानमंत्री के नाते घोषित कर दिया था उम्मीदवार के रूप में। मैं देश भर में दौड़ रहा था उस समय, लेकिन उसके बावजूद भी विजयादशमी और मेरे नवरात्रि के उपवास पूर्ण हुए थे। मैंने तय किया कि नहीं, मैं Surat तो जाऊंगा ही, कितनी ही कठिनाई क्यों ना हो, और मैं आया था। और उस दिन ये लालजी बादशाह वो मेरे बगल में तस्वीर निकालना चाहते थे, तो भूमि पूजन के लिए वो फावड़ा चलाना था। तो मैंने बादशाह को कहा 50 करोड़ दोगे तो मैं करने दूंगा, नहीं तो नहीं करने दूंगा। इस अधिकार भाव से मैंने आप लोगों के बीच काम किया है और वो मान गए थे। इतने अधिकार भाव से आप लोगों के बीच मैंने काम किया और तब ये अस्पताल जब मैं अपने सामने इतना भव्य रूप देखता हूं, मेरे लिए इससे बड़ा कोई संतोष नहीं हो सकता है। और इस काम को इतने बढ़िया ढंग से परिपूर्ण करने के लिए पूरी टीम को मैं हृदय से बहुत-बहुत अभिनंदन करता हूं।
NMF news की रिपोर्ट।